हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ Aadhar Enrolment Center को कैसे आप पता कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, ये बहुत लोगों को पता नहीं है कि उनकी एरिया पर कितना Aadhar Enrolment Center है और बहुत सारा नई Aadhar Enrolment Center हो रहा है और उसको कैसे पता करना है कि कौन सा एरिया पर है और कौन सा जगह पर है, उसको आप पूरा पता कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, आधार कार्ड से रिलेटेड कोई भी काम करना है तो आपको Aadhar Enrolment Center पर जाना होता है। तो Aadhar Enrolment Center कहाँ पर है ये आप घर बैठे ही आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, अभी तक आपने इस वीडियो पे लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपको इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल जाएगी। तो दोस्तों, Aadhar Enrolment Center कहाँ पर है ये चेक करने के लिए सबसे पहले आप आपके फ़ोन का कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे U I D A I dot G O V dot I N, ठीक है, ये लिखना है और यहाँ से आपको सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च कर देंगे तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट में आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा लोकेट एन एनरोलमेंट सेंटर, ठीक है, तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक नई पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप तीन तरीके से आप अपने Aadhar Enrolment Center को पता कर सकते हैं। जैसे कि आप अपने स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, विलेज ये सब डालकर आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए स्टेट का ऑप्शन दिया हुआ है सबसे पहले। दूसरा यहाँ पर आप अपने पिन कोड डाल के भी यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। और तीसरा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सर्च बॉक्स, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपना सिटी और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डालकर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको सर्च करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टेट पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर आप सबसे पहले आप अपने स्टेट सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपने सब डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपने विलेज को सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं विलेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शो ओनली परमानेंट सेंटर। अगर आप परमानेंट सेंटर को चेक करना चाहती है तो यहाँ पर आप टिक लगाएंगे। अगर आपको सभी सेंटर को चेक करना है तो आप यहाँ पर टिक को छोड़ देंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर परमानेंट जो सेंटर है उसको चेक करना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर टिक लगा देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक कैप्चा देखने को मिलेगा। इस कैप्चे को आपको यहाँ पर सेम टू सेम टाइप करना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर कैप्चा डाल देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा लोकेट ए सेंटर, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रही है इस एरिया पर कितना एनरोलमेंट सेंटर है, यहाँ पर आप देख सकती हैं। तो यहाँ पर अब मैं आपको दिखाऊंगा कि अपने पिन कोड डालकर कैसे आपको Aadhar Enrolment Center को सर्च करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन में क्लिक करूंगा पिन कोड पर।
तो यहाँ पर देखिए एक नई पेज ओपन हो चुका है। इस पेज पर आने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर आपका जो भी पिन कोड है उसको यहाँ पर टाइप करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर पिन कोड टाइप कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा शो ओनली परमानेंट सेंटर, ठीक है। अगर आप परमानेंट सेंटर को चेक करना चाहते तो यहाँ पर टिक लगाएंगे और यहाँ पर आपको इस कैप्चे को डालना है। जैसे कि मैं कैप्चा डाल देता हूँ। फिर अब यहाँ पर लोकेट ए सेंटर पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रही है इस पिन कोड पर जितना Aadhar Enrolment Center है सभी सेंटर यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर देखिए सभी एनरोलमेंट सेंटर का पूरी डिटेल्स दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकती हैं। तो यहाँ से मैं बैक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ सर्च बॉक्स पर आपको कैसे सर्च करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन आ रहा है सर्च बॉक्स का, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लोकेलिटी नेम डालना है, सिटी डालना है और डिस्ट्रिक्ट डालना है, उसके बाद में सर्च करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर सिटी और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट डाल के सर्च करके देखता हूँ कि आता है कि नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर अगर आप परमानेंट सेंटर को चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक लगाएंगे और, और फिर से आपको यहाँ पर एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चे को डालना है, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर कैप्चा डाल देता हूँ और फिर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लोकेट ए सेंटर, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रही है इस एरिया पर जितना Aadhar Enrolment Center है सभी सेंटर यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह बहुत ही आसानी से आपके नज़दीकी जो भी Aadhar Enrolment Center है उसको आप पता कर सकते हैं कि कहाँ पर कौन सा Aadhar Enrolment Center है। उसके बाद में अगर आपको आधार कार्ड से रिलेटेड कोई भी करेक्शन करवाना है या तो आपको आधार कार्ड के लिए अप्लाई करना है, मतलब कि आधार कार्ड से रिलेटेड कोई भी काम करना है तो आप उस सेंटर पर जाके कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पर लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं।